अगर उसके पीछे वो निकला ना वो साला फैक्टोलिस तुझे तो नहीं छोड़ूँगा साले, अब मैं तेरे को नहीं छोड़ूँगा।
दोस्तों, ये छक्का अपनी स्टोरी में एलिगेशन लगा रहा है कि इसकी इंस्टाग्राम अकाउंट को मैं हैक करने की कोशिश कर रहा हूँ। मतलब कि बिना मतलब के बार बार गिरी हुई नीच हरकत ये सब बार बार करते जा रहे हैं। इनके अगेंस्ट मैंने इतने सारे प्रूफ दे दिए, फिर भी ये नीचे गिरी हुई हरकतें करते जा रहे हैं बार बार। मतलब कि पिछले एक हफ़्ते से जब से इन्होंने स्ट्राइक लगाया तब से मैं रात को अच्छे से सो भी नहीं पा रहा हूँ। और यही वजह है कि इतनी रात को मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है। मतलब कि दोस्तों, इस छक्के का नाम मैंने कहीं नहीं लिया कि इसने मुझे स्ट्राइक दिया। मैंने कहा है कि ये सैम बॉय और पॉकी चैटर, मतलब कि ये scam boy, gutter boy, fake boy और ये Gutter Chatter ने मुझे स्ट्राइक दिया है। और मैंने इनके ग्रुप को पूरा एक्सपोज किया है और वो भी प्रूफ। और उस ग्रुप में क्योंकि ये छक्का भी था, ये मुझ पर फेक एलिगेशन फिर से लगाने लगा स्टोरी। वो तो शुक्र है दोस्तों कि इसकी स्टोरी को मेरे सब्सक्राइबर ने रिकॉर्ड करके भेज दिया मुझे। वैसे तो वो मुझे हँसते हुए, मजाक उड़ाते हुए इसका भेजा था कि देखो फैक्टोलिस, ये छक्का कह रहा है कि मेरी आईडी हैक भी हो गई है, लॉगिन भी नहीं हो रहा और ये छक्का स्टोरी भी अपलोड कर रहा है। वाह, ये कौन सा इसका आईडी हैक हो रहा है।
रहा हूँ इंस्टाग्राम मेरा ये हैक हो चुका है। अब मैं पूरी कोशिश करूँगा लॉगिन करने की। अभी तो।
मतलब कि समझ रहे हो दोस्तों, ये कितने नीचे गिरे हुए हैं। खुद से खुद की आईडी का यूज़र नेम चेंज करके कह रहे हैं कि हमारी आईडी हैक हो गई है। अगर इस छक्के की सच में आईडी हैक हुई है तो इसे बोलो कि ये प्रूफ दिखाए, क्योंकि दोस्तों आपको तो पता ही होगा, अगर कोई आपके आईडी को साइन अप करने की कोशिश करता है तो आपके मेल पर, फ़ोन नंबर पर टेक्स्ट आता है। तो इस छक्के को बोलना आप प्रूफ दिखाए। और हाँ छक्के, तो स्क्रीनशॉट मत दिखाना, क्योंकि तेरा एक्सटी और एनिमे गीक तो बैठा ही है एडिट करने के लिए, तो स्क्रीनशॉट नहीं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाना। तो छक्के सच नहीं बोल रहा है और तेरे ऊपर तो डेफिमेशन का केस लगता है। छक्के अगर तू कह रहा है कि तेरी आईडी हैक हुई है तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ प्रूफ ला, और वो भी ऐसे वैसे नहीं, अगर मेल पर है तो तू अपने मोबाइल का पूरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाएगा छक्के। और नहीं, तेरे को तो दौरे पड़ते हैं ना लाइव आने के, तो ये चीज़ लाइव में दिखाना। अगर छक्के तेरी आईडी हैक करने की किसी ने भी कोशिश की और तुझे ये झूठा इंजाम लगा रहा है मुझ पर, तेरे ऊपर तो डेफिमेशन का केस लगेगा, पर मैं तेरे ऊपर केस नहीं दूँगा, क्योंकि तेरा चौथा पापा Gutter Chatter ने कहा है कि केस करने वाला है, तो उसे बोल जाकर करे। और अगर उसने कर दिया तब तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि इससे अच्छी और खुशी वाली बात है ही नहीं। पर अगर उसने नहीं किया अभी तक तो उसको बोलना करे करे वो। दोस्तों इनके ग्रुप वाले इतने गिरे हुए हैं कि ये किसी भी हद तक जा सकते हैं, और मुझे ऐसी वार्निंग पहले मिल चुकी है। दोस्तों टेलीग्राम पर मेरा एक चैनल है, आप सभी को पता होगा, वहाँ पर मैं काफ़ी सारे अपडेट्स देता हूँ, तो मैं वहाँ पर अपडेट्स नहीं देता हूँ। एक्चुअली मैंने टेलीग्राम को हैंडल करने के लिए बहुत सारे एडमिन्स रखे हुए हैं, जो ट्रू एनिमे फैंस भी हैं। तो उन्हीं में से किसी एक एडमिन को इनका ही ग्रुप में से किसी एक ने, जिसका नाम आरजे है I think user name Telegram पर factolish को नीचे गिराने के लिए ये सब किसी भी हद तक जा सकते हैं। मतलब कि आप समझ रहे हो, ये मुझे नीचे गिराने के लिए और मेरे चैनल को डिलीट करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। ये पॉकी चैटर और सैम बॉय अपने आप को बहुत ही तीस मार खा समझते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने एक्सपोज करके आप सभी को बताया था कि इनके ग्रुप में जितने भी लोग हैं ये सभी मिले हुए हैं, और इस बात का एक प्रूफ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ। जब इस छक्के ने वीडियो बनाया कि वॉइस ट्रैक्टर वाली मीटिंग सही थी, जिसे मैंने साफ-साफ एक्सपोज कर दिया है, ये फेक रिकॉर्डिंग एडिट करवा के एनिमे गीक और गोकू ऑफिशियल से ये अपने आप को तीस मार खा समझ रहा है। दोस्तों, जब ये छक्का वीडियो अपलोड करता है तो इसके बाद इंस्टाग्राम पर Goku, anime geek, anime wave सब स्टोरी लगाते हैं इस छक्के की, क्योंकि दोस्तों ग्रुप का मेंबर तो यही है ना, इसकी चली ना, इसका तो मैंने नाम भी नहीं लिया था कि इसने मुझे स्ट्राइक दिया है, इसने मुझे स्ट्राइक देने की कोशिश की है। पर दोस्तों क्योंकि ये उस ग्रुप का हिस्सा है तो ये अपने रंग दिखाएगा ना, छक्के वाली हरकत करेगा ना। वैसे ये छक्के वाली हरकत करता ही तो है लाइव आकर। दोस्तों ये छक्का जब लाइव आता है, वैसे तो ये सैम बॉय बड़ा ही बोलता है अपने वीडियो में कि मैं factolish से तो बात करना चाहता हूँ, वो मुझसे बात नहीं करना चाहता। दोस्तों वो सैम बॉय इस छक्के के साथ लाइव आकर मुझे गाली देता है अपनी लाइव में। अगर ये छक्का इतना ही सच्चा है तो उस लाइव को सेव करके क्यों नहीं रखता है इंस्टाग्राम पर? उस लाइव को एंड करके ये पोस्ट क्यों नहीं करता है, सेव क्यों नहीं करता है? क्योंकि इस छक्के को पता है कि ये छक्का जो ये घिनौनी हरकत कर रहा है, जो गालियाँ दे रहा है, जो, जो ये मुझे बिना बात का डिफेम कर रहा है, इसके ऊपर डेफिमेशन का केस लगेगा। तो इसी वजह से ये एंड करके डिलीट कर देता है उस लाइव को। दोस्तों अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये छक्का ऐसी हरकतें क्यों कर रहा है, गिरी हुई हरकतें क्यों कर रहा है, जबकि मैंने इसका नाम भी नहीं लिया कि इसने मुझे स्ट्राइक लगाया है, तो दोस्तों एक्चुअली ये ऐसी हरकतें नहीं कर रहा है। ये छक्का अपने तीसरे और चौथे बाप Gutter Chatter और Scam Boy के कहने पर कर रहा है। अब आप कहेंगे कि factolish इस छक्के का पहला और दूसरा बाप कौन है, तो दोस्तों ये बात तो इस छक्के को खुद नहीं पता है। पर हाँ, कई बार मेरे जेन्युइन सब्सक्राइबर्स ने मुझसे ये ज़रूर पूछा है कि factolish ये छक्का आपका बेटा तो नहीं? मैंने बोला क्यों, ऐसा क्यों कह रहे हो? तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये छक्का हमेशा factolish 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 करता रहता है, तो ऐसा तो कोई एक बेटा ही कर सकता है अपने बाप के लिए, क्योंकि उसे अपने बाप का नाम रोशन करना होता है ना। दोस्तों ये सब हरकतें इस वजह से की जा रही है ताकि ये सोच रहे हैं कि लोगों का ध्यान भटके, छक्के की तरफ ध्यान जाए, और ये जो Gutter Chatter और Scam Boy ने फेक स्ट्राइक लगाया है इस पर किसी का ध्यान ना जाए। पर दोस्तों मैंने आपको हर एक प्रूफ दिया है, डेथ नोट से लेकर इनके रिकॉर्डिंग से लेकर इनके चैट से लेकर सब कुछ, और आपको पता है कि सच क्या है। देखो दोस्तों ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये Gutter Chatter Scam Boy ने मुझे स्ट्राइक दिया है मिलकर, ऐसा नहीं है। ये बात Gutter Chatter ने खुद माना है और रिकॉर्डिंग्स मैंने आपको सुनाई है। इतना ही नहीं दोस्तों, मेरे पर रोस्ट वीडियोस किसके कहने पर बनाए जाते थे इसका भी खुलासा हुआ है। मुझे किसी ने कमेंट करके बताया, आप इस कमेंट को खुद से रीड कीजिए। इसमें ये शख्स कह रहा है कि ये सैम बॉय से बात करने के बाद मेरे ऊपर कई रोस्ट वीडियोस बनाए बार बार, और सिर्फ रोस्ट वीडियोस नहीं, मेरे चैनल पर कई हेट कमेंट्स भी किए। अगर आप पूछे कब, तो Scam Boy से बात करने के बाद। दोस्तों ये Scam Boy ऐसे ही अपने डीएम्स में और अपने यूट्यूब वीडियोस के कमेंट सेक्शन में लोगों को मैनिपुलेट करता है मेरे अगेंस्ट। दोस्तों ये चाहता है कि मैं रास्ते से हट जाऊं, मेरा चैनल डिलीट हो जाए, मैं कंटेंट ना बनाऊं, ताकि ये फिर हिंदी डब के अगेंस्ट वीडियो बना सके। और इनका जो ये पूरा ग्रुप है जिसमें Gutter Chatter है, ये Scam Boy है, ये Chakka है, ये सब मिलकर एक फेक न्यूज फैला सके, जैसे कि इन्होंने वॉइस डायरेक्टर मीटिंग वाला फेक न्यूज फैलाया था। और ये वॉइस डायरेक्टर मीटिंग इकलौता नहीं है, इसके अलावा डेथ नोट वाला भी, उसके रिलेटेड तो सारा प्रूफ मैंने आप सभी को दे ही दिया है। और वो वीडियो जिन्होंने नहीं देखा है, इस वीडियो के लास्ट में आपके स्क्रीन के सामने आ जाएगा, तो देख लेना आप। छक्के को मैं कहूँगा जो कि ऐसे नीच गिरी हुई हरकतें कर रहा है, बिना बात के बिना मतलब के वीडियोस में गाली दे रहा है, मुझे लाइव पर गाली दे रहा है। दोस्तों क्या आपने कभी एक चोर को पुलिस के पास जाते हुए देखा है? अगर नहीं देखा है तो इस Gutter Chatter को देख लो। फिर भी ये कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं हटा रहे हैं, क्योंकि ये चाहते हैं मेरा चैनल डिलीट हो और कोई आप तक ट्रू एनिमे अपडेट ना पहुंचा सके, कोई हिंदी डब एनिमे की बात ना कर सके। मतलब कि दोस्तों ये बस अपना एक ग्रुप बनाकर उसी में लोगों को गुमराह करना चाहते हैं और लोगों को मैनिपुलेट करना चाहते हैं। और हाँ छक्के, तू तो पढ़ा लिखा है नहीं, तू तो गंवार है, नहीं तो तुझे इतना तो पता होता कि लॉगिन आईडी हो नहीं रहा है तो फिर स्टोरी कैसे अपलोड हो रहा है। तो गवार छक्के, तेरा चौथा बाप यानी कि Gutter Chatter और तेरा तीसरा बाप यानी कि Scam Boy, ये तो पढ़े लिखे हैं ना, वैसे लगते नहीं है पर होंगे ना, क्योंकि तभी तो साइबर क्राइम में जाकर केस कर रहे हैं। वो बात अलग है कि जब ये केस करेंगे फिर मेरे पास आएंगे वो पूछताछ के लिए, तो इनके ही पिछवाड़े पर डंडा मार कर वापस ले जाएंगे इनको इंडोर। तो दोस्तों लास्ट में मैं फिर से ये स्क्रीनशॉट आपके सामने दिखाना चाहूँगा, जिसमें ये साफ-साफ कह रहा है आरजे नाम का शख्स कि मुझे नीचे गिराने के लिए, मेरे चैनल को मिटाने के लिए ये Gutter Chatter, Scam Boy और इनका पूरा ग्रुप किसी भी हद तक जाने को तैयार है। मतलब कि दोस्तों आप खुद समझो कि ये लोग कितने नीचे गिरे हुए लोग हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, ये Scam Boy और Gutter Chatter इनके ग्रुप वाले इतने गिरे हुए लोग हैं कि ये अपने ही ग्रुप मेंबर को धमकी देने लगे। जब इस आरजे ने मदद करने की कोशिश की तो इन्होंने उसे ही धमकी देना स्टार्ट कर दिया। आपके सामने स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा सब कुछ। हालांकि दोस्तों किसी को भी धमकी आता है तो शख्स डर जाता है। आरजे के साथ भी वही हुआ, उसने अपना सारा स्क्रीनशॉट रिमूव कर दिया, अनसेंड कर दिया। पर जो हमारे टेलीग्राम पर एडमिन्स हैं, मतलब कि जो मेरे टीममेट्स हैं, उन्होंने पहले ही स्क्रीनशॉट ले रखा था। देखो दोस्तों वैसे तो मैं बहुत ही ज़्यादा टूट चुका हूँ, मतलब कि आप देख रहे हो मुझे रात को नींद भी नहीं आ रही है।
मतलब कि ये वीडियो मुझे बनाना पड़ रहा है मजबूरी में, क्योंकि इन्होंने हालत ही ऐसी कर दी है मेरी। दोस्तों, मैं तो इतना ज़्यादा टूट चुका हूँ कि मैं तो फिर कभी वीडियो भी नहीं बनाता। पर जो मैं आपके कमेंट्स देखता हूँ, जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, फुल सपोर्ट दिखा रहे हैं, तो यही सब देखकर और जो मेरे एडमिन्स हैं टेलीग्राम पर, टीममेट्स हैं, उन्होंने ही मुझे मोटिवेट किया है और आप सभी ट्रू एनिमे फैंस ने ही मोटिवेट किया है, जिसकी वजह से मैं वीडियो बना रहा हूँ। इन्होंने स्ट्राइक दिया उसके बावजूद भी। उन्होंने दोस्तों दो स्ट्राइक दिया और दोनों में से एक भी स्ट्राइक अभी तक वापस नहीं लिया है। दोस्तों, इसे Gutter Chatter कहना भी गटर की एक बेइज्जती है, क्योंकि गटर से ज़्यादा गंदगी इसके अंदर है। मतलब ये इतना गिरा हुआ बंदा है, इसे सच सब कुछ पता है। इसने सरेआम धमकी दी थी, फिर भी ये सच कबूल नहीं कर रहा है। वो कहावत सुना है ना आपने, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये वही कर रहा है अपने इंस्टाग्राम स्टोरीज में। तू कर, तू साइबर क्राइम में कर केस मेरे अगेंस्ट, तुझे कह रहा हूँ, वीडियो में कह रहा हूँ, जा कर, एज अ सस्पेक्ट कर रहा है ना कर। तू बिना प्रूफ के साथ बातें करता है, क्योंकि मैंने जब कुछ किया ही नहीं है तो तेरे पास प्रूफ क्या आएगा। पर तुझे तो ये पता ही है कि तूने क्या क्या किया है और मेरे पास सारे प्रूफ हैं। ये बात हमेशा याद रखना, Gutter Chatter. और हाँ Scam Boy, मुझे पता है तू ये वीडियो भी देख रहा है, तो मेरे चैनल को डिलीट करके ही मानेगा, मुझे ये भी पता है। देख, मुझे पता है तेरे अंदर इंसानियत नहीं है, क्योंकि कोई एक इंसान ऐसा कभी कर ही नहीं सकता है। तुम सब बहुत ही गिरे हुए हो। मैं हमेशा की तरह फिर से दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा हूँ, बढ़ा रहा था और बढ़ाता रहूँगा कि अभी भी वक्त है, कॉपीराइट स्ट्राइक वापस ले ले, मान जा जो तेरी गलती है। दोस्तों, मैं आप सभी से बस यही कहूँगा कि अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मुझे नहीं पता कि ये वीडियो रहेगा नहीं रहेगा, इस पर भी ये स्ट्राइक दे देंगे, क्या करेंगे नहीं करेंगे। अब तो मुझे लगता है कि हर एक वीडियो के बाद मतलब कि मुझे यही थॉट आता है कि ये कब ना जाने स्ट्राइक मार दें। पर खैर, मैं यही कहूँगा कि जब तक वीडियो है तब तक शेयर करो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सच पता चल सके, क्योंकि सच सबको पता चलना चाहिए। बाकी दोस्तों, इनके ग्रुप वाले मिलकर मुझे बार बार थ्रेट्स दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं, तो अगर मेरे साथ कुछ होता है तो आपको पता होगा कि इसका जिम्मेवार कौन है। या फिर अगर आपको factolish का चैनल यूट्यूब पर देखने को कभी नहीं मिलता है तो भी आपको इसका रीज़न पता होगा, और यही रीज़न है मेरे इन वीडियोस को बनाने का। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना। धन्यवाद।